हालो दोस्तों मैं हूँ कमल मेरी चनल फैसल लाइफ है आपका स्वागत है दोस्तों बहुत सारी पूराने साड़ी के बारी में उसका कैसे इस्तिवाल करना है तो मैं आपको मेरे वीडियो में बताया था आज मैं आपको बताऊगी और दिखाऊगी कि पूराने साड़ी होगा जैसे कि हमारे पास कुछ पूराने पार्टिवर साड़ी है तो उसका प्लाउच तो अभी हमें नहीं हो रहा है तो प्लाउच हमें टाइट हो रहा है या फिर प्लाउच का डीजाई चैच हो गया है तो उस साड़ियों का हम क्या करें हमें ओ साड़ी ऐसे पसंद है कि हम उसमें से ड्रेस भी नहीं कर सकते हैं उसको हमें साड़ी की तरह ही पहना है तो अभी अगर हमें साड़ी को पूराने साड़ी को साड़ीयों की तरह ही पहना है तो एक आइडिया है जो हम उसको उसी साड़ के जरिये से इस्तिमार कर सकते हैं जैसे कि हमें पूराने ब्लाउस नहीं हो रहा है तो हम पूराने ब्लाउस को अभी उसका तो स्टाइल ही चेंच हो सकता है तो हमें और दिखाई देगा पहनने से तो अभी हमें क्या करना है कि वहीं पूराने साडियों को हमें उसमें से हम तो ठीके जैसे की मिरोर याचुंक की ऐसे में प्लेइन साडी हो, तो उसमें कुछ लगा कि हम उसका डीजन चेंज कर सकते हैं, या फिर हम उसका निया लूक देने के लिए उसका ब्लाउस को हम चेंज करते हैं, तो मेरे पास कुछ ऐसे ही आइडिया से, जो मैं आप लोगों क कि कि आप अपने पुरानी प्ट्वेर साड़ी को किसे दुबारा पहन सकते हैं, उसका किसे दुबारा यूज कर सकते हैं, तो पहले क्या है कि मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह आपका साड़ी है, जैसे कि यह मेरे पास है, एक fancy time, यह बांदी निकाए है, तो इसका blouse मुझे अभी नहीं हो रहे और उसका क्या है कि अगर रूज हो रहा है था हम टाइट कर लेंगे लेकिन उसका अगर डिजाइन ही चेंज हो जगे आए तो पुराना डिजाइन में हम पहन नहीं सकते हैं तो इसका ब्लाउज मुझे अभी अच्छा नहीं लग रहे हैं जैसे कि इसका ब अच्चिस कि वाला शाडियार शब पास इसा वाला पकीवल साडी होगा इस वाले शाडी आपके पस ज़ोर्ट होगी तो उस तरह ड़ी को हमें ये नेट का साडी ये वीच में नेट शाड़ी बहुत रिजय में बहुत के था तो अभी हम लोग बहुत एक्सपेस उसमें डाल के हम खरी लेते हैं लेकिन अभी ओ इतना नहीं है तो यह एसा वाला पिन लास्ठ लैस्च, यह एसा वाला साजी आप लोगों के पास जोल मैं सकी तो आप तो क्या करना है पार सबस्वाल म्हा करना हैं वसे शाजी मिश्यार भीछ डीजाइन नहीं हरा है यह तो ऱकिन क्रतिक इन फ्रॉं़ शीच초-शूफ़ Turkish साड़ी को हम पेंच सकते हैं तो मेरा प्लैटी है कि अगर हमारे पास षाड़ी कुछ साड़ी शाड़ी का उसका ब्लाउज हमें नई हो रहे तो हमें क्या करना है कि उसमें हमें अभी जैसे कि लेटेस में बोातनेक चलुरा है तो हमें boat neck में उसी का border में अगर कुछ colour है तो उसी colour का हमें paint colour यहां से body गो paint देके और sleep को थोड़ा सा अलग जैसे की net का हो या या फिर दूसरा कुछ print का एमरेटरी का हो या फिर ब्रोकेट फेब्रिक print का वह सबका श्लीप में देगे हम उसको बोट नेक देगे अभी बोट नेक फिला रिलेटेस में बहुत चल रहा है सबको पता है तो उसी को गिजन हम बना के एक अलग कॉंबिनेसर का ब्लाउस हम कर सकते हैं तो वह साड़ी को हमें हम पेहन सकते हैं दुबारा और वह एक सकते हैं यह एक प्लेइन साड़ी है कैसे कि इसका डीजाइड ऐसे ब्लाक कलर का है वोट नेक और यहां से स्लीप में कुछ अलग प्रीट का कपड़ा हो आप कर सकते हैं या फिर कोई ब्रोकेट फूल बोडी के लिए ब्रोकेट प्रीट का फेब्रीक प्रीट का ब्लाउस सकते हैं विर और कोल सुलडर का आप यहां पर से डीजाइड कर के पहन सकते हैं फिर यह था मेंसे धाना फेर्सट फिर सेकेंड में ढां स यह बालव Looks का ऐडिया से जिस्जे के सेकेंड में आपको बता रहे हूं आप ब्लाव प्लेइन क Norm हो या प्रिंटेड क्लरोह तो आगर प्लेइन कल're के लिए प्रिंटेड कलर का या व्युटार के लिए में प्रिंटेर साड़ी के लिए हमें न फिल लेग्स्मों के ब्लाउश कर सकते ह। आजकल मार्केपने बहुत अच्छा मैध्येल का कौपडा मिल रहा है आप उन में से लेकि एक प्रिंटेर्टॉम के बांसा क्ते हैं मतलब मेरा मतलब एक blouse बना सकते हैं जो अभी लेटेस में है यहां से यहां से इसे आएगा उसका प्रेयर आएगा तो आपको अच्छा लगेगा पहलने के लिए ओ एक blouse एक डीजाइन हो गया और लेटेस डीजाइन में blouse बन गया तो साड़ी आप उसके साथ पहल सकते हैं कॉंबिनेशन कैसे blouse लेना है कैसे contrast करना है मैं आपको यहां पर फोटो लगा दूँ कि आपको उसमें से आइडियास मिल जाए गया यह फोटो देखिए यह एक peplon blouse का फोटो है इसको देखिए यह कैसे दिखरा कितना सुंदर दिखरा है इसे blouse आप बना सकते हैं और नमबर थी में आप प्लेइन साडियों के लिए या फिर प्रिंटेट्स के साडियों के लिए जैसे कि यह वाला साडी इसके लिए मुझे यह अगर contrast कलर में करना है तो इसमें से सारे colors है तो मुझे क्या करना है इसे blue color का एक slipless blouse करना है साहे plain का करेंगे तो थोड़ा अच् slipless में तो आप golden silver का blouse भी आप कर सकते हैं तो silver slipless का blouse अगर आपको एक बना नाए तो उसका slip को आप थोड़ा सा कॉड़ा में रखिए करके आप बनाए थोड़ा स्ट्राइलिस दिखेगा और बहुत अच्छा लुक आएगा स्मार्ट लुक देगी ऐसे वाला blouse तो आप एसे भी एक slipless blouse कर सकते हैं तो यह हमारा number 3 गया और slipless में मैं आपको यहां पे फोटो दिखा दूगी दो पोटो दिखा दूगी आप उनमें से यह ले सकते हैं एक नेक वाला भी है आप फूल नेक में एक blouse बना सकते हैं स्लिपलेस में बहुत अच्छा दिखाई देगा उसमें से आपका पटोरिस साड़ी आपको शिर्ट ध्यान रख रहा है कि आपका साड़ी में केसा कलर है आपको केसे कोंट्रस्ट में उसी को कौन से कलर में बनाना है पिर नमबर फोर में हमें यही बनाना है कि अभी फ्लेर ब्लाव चल रहा है तो आपको अभी यही से यहां से एक फ्लेर में स्लीप बनाना है तो आप फूल फ्लेर में स्लीप बनाना है तो आप फूल प्लेर में जैसे कि यहां पे स्लीप बनाएंगे तो यह ब्लाव आपका पूराना साड़ी को एक निया लूक देगी और आपका पूराना साड़ी यूज हो सकती है यह सिर्फ देखना है कि आपका कॉलर कैसा है आपको कैसे ब्लाउज त्यार करना है बहुत सारी सुंदर सुंदर ब्लाउज आप बना सकते आपका पूराने साड़ी लिए पूराना सा वहां से साधी के लिए कर रहे है फिर नॉमबर फ़ाइब नॉमबर फाइब पना सकते हैं यहां से आप प्लेएर बना सकते हैं यह और एक आइडिया से तो यह वाला ब्लाऊ साथ ने हैं दीज़ाइब हैं लेकिन एक बात धियान प्मा प्लेइन साडी में अगर साडी light तो उसका ब्लाउस ज़रूर को ठोड़ा डार contrast कलर में किजिये या कभी कभी साडी में हमारा कलर भी नहीं रहता है उसकी कलर को भी हमें ब्लाउस बनाने से बहुत अच्छा लूप देता है बहुत साड़ी रहता है जिन में से golden और silver नहीं रहता है लेकिन फिर भी आप उसको contrast combination करने के लिए अगर आप उसको उसी साड़ी में अगर silver color का या golden color blouse पहनते तो एक नया model लूप देता है बहुत अच्छा लगता है तो आपको ऐसा वाला भी एक बनाना है यहाँ पर देख यहां तक उसका sleep है और यहां से लेर है तो इसे blouse आप अगर करेंगे तो आपको अच्छा लूप देगा और आपका साड़ी दुबारा रियूज हो सकता है तो जैसे कि मैं आपको दिखाऊंगे मैंने इसे में दो blouse बनाया है यह है यह है बोटने का blouse इसके साड़ी है यह इसे वाला साड़ी मैं आपको दिखा लेहूं यह साड़ी के लिए मैंने यह blouse बनाया है इसके लिए अंदर एसा कलरी नहीं है लेकिन एसा blouse बनाने से बहुत अच्छा लूप देता है और यह साड़ी में दुबारा यूज कर लेती हूं मुझे बहुत अच्छा लगता है यह साड़ी कुछ नहीं मार पता चालता है कि यह कोई पूराना साड़ी है फिर यह एक blouse है यह blouse भी मेरा कुछ प्लेईर साड़ियों के लिए काम आजाता है यह भी मैंने एसा ही फेब्रिक लेके यह दोनों मैंने ब्रोकेट फेब्रिक प्रिंट का कपड़ा लेके बनाया है आप लोगों को किसा लग रहे है आप ज़रूर बता ना यह मेरा था फाइफ आइडियास आपका पूराने फेंसी टाइप साड़ी होगा क्यूंकि हम बहुत कॉसली साड़ी खरी लेते लेकिन उसका स्टाइल चला जाता है तो साड़ी हमारा यूज नहीं होता है तो हम आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताए तो यह था आज आप लोगों के लिए एक छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा अगर मेरे इस वीडियो में कुछ भी कोई भी बारत आगर आपको पसंद नहीं हुआ या कौन से स्टाइल आपको पसंद आया जादा आप ज़रूर मुझे कमेंटे से सुन में बताना तो यह बार टेक क्या और मेरे चैनल को लाइक सब्स स्टाइल